हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको प्रेगनेंसी हो गई है और आपको प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, यानी कि ये प्रेगनेंसी unwanted pregnancy है या एक्सीडेंटल प्रेगनेंसी है और या आप मेंटली अभी प्रेगनेंसी के लिए रेडी नहीं हैं और आप नहीं चाहते कि ये प्रेगनेंसी आगे कंटिन्यू हो, तो आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि अब मुझे इसका टर्मिनेशन कैसे करना होगा, यानी कि इस प्रेगनेंसी को ख़त्म कैसे किया जाए ताकि आप अपने करियर में या अपनी फैमिली लाइफ में आगे बढ़ सकें बिना किसी डर के, बिना किसी कन्फ्यूज़न के। ऐसे समय पर सेफ़ अबॉर्शन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है जब आपको प्रेगनेंसी है और आपको प्रेगनेंसी नहीं चाहिए। तो जैसे ही आपको प्रेगनेंसी का पता चलता है तो डेफिनेटली आपको ये पता करना पड़ेगा कि आपको कितने महीने की प्रेगनेंसी है, यानी कि अगर आपको पहले महीने में ही पता चल गया है कि प्रेगनेंसी है तो फिर आप डॉक्टर के पास जाकर एक बार सलाह ले लीजिए कि आपकी प्रेगनेंसी सेफ़ है या नहीं है, कहीं और कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। क्योंकि जैसे ही प्रेगनेंसी होती है, हमने एक दो हमारे पहले भी वीडियो बनाए हैं जिसमें ये हमेशा हम बार-बार बताते हैं कि जब भी प्रेगनेंसी होती है तो प्रेगनेंसी बच्चेदानी के अंदर हो सकती है या बच्चेदानी के बाहर हो सकती है। और जब प्रेगनेंसी बच्चेदानी के अंदर ना होकर बाहर की तरफ कहीं होती है तो उसे हम एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहते हैं। तो किसी भी गर्भपात के विकल्प पर विचार करने से पहले ये आप कंफर्म कर लें कि आपकी प्रेगनेंसी यूट्रस के अंदर यानी बच्चेदानी के अंदर ही है, कोई एक्टोपिक प्रेगनेंसी नहीं है। जब भी एक्टोपिक प्रेगनेंसी होती है तो उसका बहुत अलग ट्रीटमेंट होता है, बहुत अलग से सावधानी रखनी पड़ती है और उसका अलग ही इलाज होता है। उसमें ऐसी लापरवाही नहीं कर सकते क्योंकि वो जानलेवा साबित हो सकती है। तो जैसे ही आपको प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है तो आपको डॉक्टर के पास जाकर एक सोनोग्राफी ज़रूर करवा लेनी चाहिए और ये कंफर्म कर लेना चाहिए कि आपकी प्रेगनेंसी बच्चेदानी के अंदर है, यानी कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी नहीं है। दूसरा, प्रेगनेंसी के वीक्स कितने हैं, यानी कि कितने हफ्ते की प्रेगनेंसी है, यानी कि अगर पाँच छः हफ्ते की प्रेगनेंसी है या छः सात आठ जितने भी हफ्ते की प्रेगनेंसी है तो जो ट्रीटमेंट बताया जाता है, यानी कि जो गर्भपात के या एमटीपी के जितने भी ऑप्शंस हैं वो अकॉर्डिंग टू द वीक्स ही होते हैं कि कितने जितने हफ्ते की प्रेगनेंसी होती है उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट बताया जाता है। तो जब पहले महीने की बात करते हैं, यानी शुरुआती अवस्था में जब आपको पता लगा है कि आपका पीरियड की डेट यानी कि आजकल में थी और अब मिस हो गई है, तो आपको दूसरे तीसरे दिन पता लग गया है, तो डेफिनेटली अगर आपकी प्रेगनेंसी यूट्राइन प्रेगनेंसी है, एक्टोपिक प्रेगनेंसी नहीं है, तो आप एमटीपी किट ले सकते हैं, जिसमें कि चार गोलियां आती हैं और एक गोली अलग से आती है, पांच गोलियों का पूरा सेट होता है। हमारा एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है कि उसमें बताया गया कि एमटीपी किट को कैसे लिया जाता है सेफ तरीके से, उसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है, कितनी सक्सेसफुल है, डिटेल से वीडियो बनाया हुआ, आप उसमें जाके देख सकते हैं कि एमटीपी किट को कैसे लेना होता है।
दूसरा तरीका सर्जिकल अबॉर्शन हो सकता है, जिसमें कि सफाई की जाती है, थोड़ा सा बेहोशी दी जाती है और नीचे से इंस्ट्रूमेंट से सर्जिकल प्रोसीजर होता है, औजार डालकर सफाई की जाती है, यानी कि उसमें सक्शन करके क्लियर कर दिया जाता है। यूट्रस का जितना भी उसमें जो भी बच्चे के पार्ट्स हैं वो सारे सक्शन करके बाहर निकाल लिए जाते हैं और यूट्रस खाली कर दिया जाता है और प्रेगनेंसी आपके शरीर से बाहर आ जाती है। और ये भी एक बहुत सेफ़ तरीका है, but it should be in the safe hands. तरीका सेफ़ है लेकिन सेफ़ जगह पे और सेफ़ डॉक्टर के पास होना चाहिए। दैट मीन्स कि कई बार आ, किसी कारणवश हम डॉक्टर के पास नहीं पहुंच पाते या कई बार हम प्रेगनेंसी सीक्रेट रखना चाहते हैं, हम किसी को बताना नहीं चाहते, तो हम ऐसे सोर्सेस के पास पहुंच जाते हैं कि जो लीगल नहीं है, जो ट्रेंड नहीं है या डॉक्टर नहीं है। यानी कि कई बार नर्सिंग स्टाफ या नॉन नर्सिंग स्टाफ या नॉन मेडिकल पर्सन भी, जैसे कि दाइयाँ या बाइयाँ होती है, वो लोग भी आपको कहते हैं कि हम लोग सफाई कर देंगे और कई बार जानकारी के अभाव में आप ऐसे लोगों के पास फंस जाते हैं और आपको उसमें हो सकता है कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए। कई बार सफाई करते टाइम बच्चेदानी के अंदर छेद हो जाता है, आंतों में छेद हो जाता है, मरीज़ की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, नाजुक हो जाती है, कई बार किसी किसी लेडीज़ की डेथ भी हो जाती है। तो ये बहुत सीरियस प्रोसीजर है, ये मजाक में बिल्कुल ना लें और ऐसा ना समझें कि कोई भी आदमी बिना किसी डिग्री या बिना किसी ट्रेनिंग के ऐसे कर देगा। हो सकता है कि आपकी प्रेगनेंसी किसी ऐसी स्थिति में हो, ऐसे हालात हों आपके कि आप किसी आ, को आप फैमिली को नहीं बता पा रहे हों, लेकिन फिर भी आप गलत जगह ना जाएं, आप ट्रेन डॉक्टर के पास जाएं, गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाएं, अच्छे अस्पताल में जाएं। कोई भी डॉक्टर आपको मना नहीं करेगा क्योंकि ये लीगली हम लोग सबको अलाउड है। अगर आप एडल्ट हैं, आप 18 ईयर प्लस हैं, आप कंसेंट देते हैं तो डेफिनेटली आपकी वैलिड लीगली आपकी सफाई या एमटीपी की जा सकती है। तो उसके लिए ऐसा बर्डन लेने की ज़रूरत नहीं कि आप नॉन मेडिकल पर्सनल के पास जाकर अवैध तरीके से आप सफाई करवाइए ताकि आपको कोई जान का खतरा हो जाए। ऐसा गलत डिसीज़न बिल्कुल ना लें। डॉक्टर के पास आकर अपनी सोनोग्राफी कराकर वैलिड तरीके से आप ट्रीटमेंट लीजिए। सेफ़ हैंड्स में प्रोसीजर हमेशा सेफ़ होता है और वो सेफ़ जगह पे होना चाहिए, यानी कि अच्छे अस्पताल के अंदर होना चाहिए क्योंकि वहाँ पे सब कुछ स्टेरिलाइज्ड होता है, इन्फेक्शन नहीं होता है। अगर सेफ़ हैंड्स और सेफ़ प्रोसीजर है लेकिन सेफ़ जगह नहीं है तो भी इन्फेक्शन के कारण या और किसी कारणवश आपकी जान को खतरा हो सकता है, तो ऐसा रिस्क बिल्कुल ना उठाएं। और जनरली 90 टू 95 परसेंट केसेस के अंदर इनिशियल छः से सात हफ्ते तक तो गोलियां ही काम करती हैं, तो डेफिनेटली आप एमटीपी किट प्रिस्क्राइब करवाकर एमटीपी किट ले सकती हैं। हर गायनिकोलॉजिस्ट एमटीपी किट डिस्पेंस करता है, मरीज़ों को देता है, तो कोई उसमें मना ही नहीं है। एक सिर्फ फॉर्म भरना होता है, अब उसका रजिस्ट्रेशन होता है और आप आराम से वो गोलियां लेकर अपने एमटीपी करवा सकती हैं। और अगर आपका टाइम ऊपर हो गया, यानी सात आठ हफ्ते से ऊपर हो गया, तो डेफिनेटली आपको फिर सर्जिकल अबॉर्शन के लिए, यानी कि इंस्ट्रूमेंट से जो सफाई की जाती है उसके लिए जाना पड़ेगा। लेकिन आपको अच्छे डॉक्टर के पास आप जाकर ज़रूर सलाह लेकर उन्हीं के गाइडेंस में आप काम करवाइए, अपनी जान को ख़तरे में ना डालिए, क्योंकि जान हर डॉक्टर मरीज़ की लाइफ के लिए ही काम करता है। तो प्लीज़ आप कभी भी गलत सलाह में ना फंसिए और हमेशा डॉक्टर के पास जाकर सलाह लेकर इलाज लीजिए। आपके फिर भी कोई सवाल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ।